जैनी बानी विविध विधि वर्णत विश्व प्रमाण। स्यात्पद मुद्रित अहित हर, करहु सकल कल्याण। मैं नमो नगन जैन जन, ज्ञान ध्यान धन लीन। मैन मान बिन दान धन, हेन हीन तन छीन। इह विधि मंगल करन ते, सब विधि मंगल होत। होत उदंगल दूरी सब, तम ज्यो भानु द्योत। होत उदंगल दूरी सब, तम ज्यो भानु द्योत। गुणस्थान चर्चा विषय अपना चल रहा है और इस के अंतर्गत चतुर्थ गुणस्थान की चर्चा हम प्रारंभ कर चुके हैं। इस चतुर्थ गुणस्थान में हमने सर्वप्रथम गुणस्थान का अर्थ जानने का प्रयास किया था। मूल शब्द है अविरत सम्यक्त्व। इस अविरत सम्यक्त्व में जब यह जीव पहुँचता है, उस समय भेद विज्ञान करता हुआ आत्मा का अतीन्द्रिय आनंद प्राप्त करता है। ऐसे उस अतीन्द्रिय आनंद को प्राप्त करता हुआ चतुर्थ गुणस्थान में आकर आगे बढ़ने के लिए निरंतर पुरुषार्थ करता है। ऐसे इस अविरत सम्यक्त नाम के गुणस्थान को अपन अभी आगे बढ़ाएँगे। एक बार जितनी अपन ने चर्चा कल की थी, पाँच मिनट में उसको दोहराते हुए आगे बढ़ते हैं। अविरत शब्द का अर्थ हमने देखा था, अविरत किसे कहते हैं? हमने देखा था आ माने नहीं और विरत माने विरक्त होना, त्याग होना। तो जो पाँच इंद्रिय और एक मन के विषय तथा छह काय की जीवों की हिंसा, इनका त्यागी नहीं होता है, उसे अविरत कहते हैं। लेकिन त्यागी ना होने पर भी जिनेंद्र भगवान के कथन पर अटल श्रद्धान रखता है, वस्तु स्वरूप का यथार्थ श्रद्धानी होता है, स्वपर भेद विज्ञानी होता है, आत्मा का श्रद्धान करने वाला होता है, ऐसा यह जीव अविरत सम्यक्त गुणस्थान वाला कहलाता है।
ऐसे उस अविरत सम्यक्त्व गुणस्थान के अंतर्गत हमने देखा था कि ऐसे गुणस्थान की परिभाषा पढ़ने के बाद इसका श्रद्धा अपेक्षा निरूपण, चारित्र अपेक्षा निरूपण, इन सब की हमने संक्षेप में चर्चा की कि श्रद्धान तो उसका सम्यक होता है, चारित्र भी सम्यक होता है। ऐसे श्रद्धान सम्यक होते हुए उसके सम्यक श्रद्धान के भी तीन रूप हमने देखे थे। कौन कौन से तीन? सम्यक्त्व के तीन रूप, तीन भेद। कौन कौन से भेद? औपशमिक सम्यक्त्व, क्षयोपशमिक सम्यक्त्व और क्षायिक सम्यक्त्व। ये तीनों ही सम्यक्त्व मोक्ष मार्ग के लिए, मोक्ष के लिए अनिवार्य ही हैं। इनमें से कोई एक आध नहीं हो और हम सोचें कि मोक्ष हो जाए, ऐसा संभव नहीं है। तीनों ही अनिवार्य हैं और इसी क्रम से ही होना चाहिए। क्रम बताया था सबसे पहले औपशमिक सम्यक्त, उसके बाद क्षयोपशमिक सम्यक्त और तीसरे नंबर पर क्षायिक सम्यक्त। इसी क्रम से इन सम्यक्त्व की प्राप्ति होती है और जीव फिर मोक्ष प्राप्त करता है। अब हमने देखा कि तीनों सम्यक्त्व का लक्षण क्या है। तो औपशमिक सम्यक्त्व किससे कहा था? सातों प्रकृतियों के उपशम से अथवा दब जाने से जो सम्यक्त्व प्रकट होता है उसे औपशमिक सम्यक्त्व कहते हैं। दूसरा क्षयोपशमिक सम्यक्त्व, छह प्रकृतियों का क्या होता है? क्षयोपशम और एक प्रकृति का उदय, उसको कहते हैं क्षयोपशम सम्यक्त्व। और तीसरा क्षायिक सम्यक्त्व। क्षायिक सम्यक्त्व किसे कहा? सातों प्रकृतियों का क्षय हो जाना, नष्ट हो जाना, उसे कहते हैं क्षायिक सम्यक्त्व। तो ऐसे तीनों प्रकार के सम्यक्त्व की हमने परिभाषा अभी देखी थी और फिर इन तीनों में अंतर जानने का प्रयास किया। तीनों में अंतर कल हमने देखे थे, कुछ कुछ देखे थे, आज उनको देखते हुए आगे बढ़ेंगे। प्रारंभ करते हैं, अंतर निकालें भाई।
वहाँ पर यहाँ जी फिर से पहुँचे। थोड़ा सा ये अक्षर कम दिख रहे हैं, लेकिन मैं पढ़ के भी बोलता जाऊँगा तो आपको ख्याल में आते चले जाएँगे। सबसे पहला अंतर हमने देखा था कि औपशमिक सम्यक तो यह सबसे पहले होता है। कक्षा के बाद कई लोगों ने फिर प्रश्न भी किए कि ऐसा क्यों औपशमिक सम्यक तो पहले होता है, डायरेक्ट क्षायिक भी हो जाए ना, यदि कोई केवली श्रुत केवली के पादमूल में चला जाए, ऐसे भी जीव हैं कि डायरेक्ट केवली श्रुत केवली के पादमूल में चले गए तो उनको डायरेक्ट क्षायिक सम्यक हो जाएगा। तो ये, ये दो शर्त क्यों रखी कि औपशमिक भी पहले हो फिर क्षायोपशमिक भी हो? तो ये शर्त इसलिए है क्योंकि जो केवली श्रुत केवली के पादमूल में भी चला जाएगा तब भी उसको ये दोनों सम्यक्त होंगे ही, उसके बाद क्षायिक होगा। डायरेक्ट क्षायिक सम्यक तो किसी को नहीं हो सकता। उसके पीछे कारण क्या है? देखिए, कोई भी चीज, कोई भी प्रकृति डायरेक्ट तो नष्ट होती नहीं, तो दर्शन मोहिनी का सीधा नाश केवली के पादमूल में जाकर भी हम सोचें कर दें तब भी नहीं होगा। तो क्या होगा उसके लिए? सबसे पहले, सबसे पहले तो दर्शन मोहिनी के तीन टुकड़े होंगे। ये टुकड़े करना अनिवार्य है। जैसे भारत देश के किए थे ना अंग्रेजों ने, है गुलाम करना था तो क्या किया सबसे पहले? फूट डालो और शासन करो। तो ऐसे यहाँ पर भी करना पड़ता है, हर जगह वही रीति नीति है। तो क्या करना पड़ेगा? दर्शन मोहिनी सीधा नष्ट नहीं होता है तो उसमें फूट डालना पड़ती है। फूट डालना पड़ती है मतलब उसके टुकड़े करना पड़ते हैं। टुकड़े किए बिना वो नष्ट नहीं होता। तो कैसे क्या के, कब होगा ये? औपशमिक सम्यक तो जब होता है उस समय दर्शन मोहिनी के तीन टुकड़े होते हैं। तो तीन टुकड़े ये औपशमिक सम्यक में हो गए, एक काम हो गया। अब तीन टुकड़े हो जाने के बाद ये तीनों औपशमिक सम्यक्त में तो ये तीनों दबे हुए हैं। तीनों कैसे हैं? दबे हुए हैं। और दबे हुए जो हैं वे नष्ट नहीं हो सकते। तो कब होंगे नष्ट? उदय में आके नष्ट होते हैं। कोई भी कर्म दबा हुआ नष्ट तो होता नहीं, तो कैसे नष्ट होगा? उदय में आकर नष्ट होता है। जैसे कहीं पर पानी का टैंक भरा हुआ हो तो कैसे नष्ट होगा? कहीं ना कहीं से तो रास्ता निकालना ही पड़ेगा ना पानी बाहर जाने का। तो ऐसे ही ये तीनों टुकड़े दबे हुए हैं और दबे हुए होने पर इनका नाश नहीं होता है। तो अब इसके बाद नेक्स्ट स्टेप है औपशमिक से क्षायोपशमिक सम्यक तो हो।
और क्षायोपशमिक सम्यक्त में वो रास्ता खुल जाता है। समझ लो एक तरह से कि कहीं पर पानी भरा है तो उसमें नल लगा दिया तो पानी निकलने का रास्ता मिल गया। तो यहाँ पर भी क्या होता है, क्षायोपशमिक सम्यक तो होगा तो उसमें सम्यक्त प्रकृति का उदय हो जाता है। किसका? सम्यक प्रकृति का उदय। और छह का क्या है? अनुदय है, क्षयोपशम है कहें तो छह तो एक तरह से अनुदय है, दबी हुई है, और एक का चल रहा है उदय चल रहा है। अब क्या होगा? मिथ्यात्व सम्यक मिथ्यात्व मिलता है, सम्यक मिथ्यात्व सम्यक प्रकृति में, और सम्यक प्रकृति का उदय आता है तो सारा मटेरियल नष्ट हो जाता है, दर्शन मोहिनी समाप्त, क्षायिक सम्यक हो जाता है। तो ये प्रक्रिया है क्षायिक सम्यक तो होने की। डायरेक्ट क्षायिक सम्यक तो सीधा नहीं होगा तो औपशमिक होगा, वो तीन टुकड़े करेगा, क्षायोपशमिक उसको नष्ट करने का, उदय में लाने का रास्ता बनाएगा, और क्षायिक सम्यक तो फिर हो ही जाएगा तीनों के नष्ट होने से। इस कारण से सबसे पहले औपशमिक होना जरूरी है, फिर क्षायोपशमिक और फिर क्षायिक, एक क्रम तीनों का कहा। दूसरा नंबर का पॉइंट, इसमें एक बार त्रिकरण परिणाम आवश्यक हैं। तीन करण परिणाम किसमें आवश्यक हैं? औपशमिक सम्यक्त में, आधाकरण, अपूर्वकरण और अनिवृत्तिकरण। इसमें क्षायोपशमिक सम्यक्त में इसमें तीन करण, कितने? तीन करण ना होकर माने दो ही करण होते हैं, आधाकरण और अपूर्वकरण। फिर इसमें, इसमें दो बार त्रिकरण परिणाम होते हैं। तीनों करण परिणाम, आधाकरण, अपूर्वकरण, अनुवृत्तिकरण, ये कितने बार होंगे? दो बार होंगे। बराबर। इस तरह का प्रश्न हो सकता है। आपने कहा कि दो बार कैसे, कि एक बार तो हो गया वहां, किसमें? औपशमिक हुआ, और फिर अब क्षायिक होगा तो एक बार और हो जाएगा। <laughs> ठीक है, ऐसे प्रश्न उत्पन्न हो सकते हैं, लेकिन वहां वाला यहां काउंट नहीं होगा। वहां औपशमिक वाला तो औपशमिक में ही है, यहाँ क्षायिक वाले के लिए स्पेशल दो बार होगा। अच्छा, क्यों होगा वो भी देख लेते हैं। जब क्षायिक सम्यक तो होता है तो फर्स्ट स्टेप है अनंतानुबंधी की विसंयोजना होती है। अब प्रश्न होगा ये अनंतानुबंधी की विसंयोजना क्या है? अनंतानुबंधी सारी की सारी अनंतानुबंधी का जो मटेरियल है वो सब का सब अप्रत्याख्यानावरण कषायों में जाके मिल जाता है।
अब प्रत्याख्यान आदि में चला गया। अब ये काम कितना हुआ? ये जो काम हुआ, इसमें तीन करण चाहिए। अनंतानुबंधी की विसंयोजना हुई, इसमें तीन करण, और उसके बाद दर्शन मोहिनी के क्षय के लिए फिर से तीन करण चाहिए। तो तीन करण वो और तीन करण ये तो कितने कितने बार हुए? दो बार। तो दो बार ये तीन करण परिणाम होते हैं, तब क्षायिक सम्यक प्रकट होता है। हाँ वो तो है ही, वो तो अभी पूरा डिटेल बताए नहीं, बस इतना बताया कि तीन करण कितने बार होंगे? दो बार होंगे। अब आगे बढ़े,
तीन करण न होकर मात्र दो करण कौन से होते हैं?
बता दिए आधाकरण अपूर्वकरण। अब अगला बिंदु अपन आगे देखते हैं, पॉइंट नंबर चार। इस चार नंबर में क्या कहा? अच्छा तीन नंबर, इसमें सात प्रकृतियों का उपशम है, इसमें छह का क्षय उपशम व एक का उदय है, और क्षायिक में इनमें सातों का क्षय है। देखो कितना कल भी अपन ने चर्चा की थी, ये सारा काम सम्यक दृष्टि के हो रहा है। हो सकता है कि उसको ही पता ना हो कि ये भी काम हमारे जीवन में हो रहा है। औपशमिक सम्यक तो किसी जीव को हुआ, तो औपशमिक सम्यक तो होने पर ये तीन टुकड़े होना, तीनों दब जाना, इसका ज्ञान हो सकता है औपशमिक सम्यक दृष्टि को भी ना हो, हो सकता है, और मिथ्या दृष्टि को हो सकता है। क्या हो सकता है, है? इसका ज्ञान, देखो जानकारी है तो जानकारी मिथ्या दृष्टि जीवों को हो सकती है, और जिसने सम्यक तो प्राप्त किया है उसको इसकी जानकारी नहीं भी हो, लेकिन जानकारी नहीं होने पर काम तो होगा। शिवभूति मुनिराज थे, उनको पता था ये, उनको तो कुछ पता ही नहीं था, कुछ याद ही नहीं रहता था, कुछ ज्ञान ही नहीं था ऐसा। तो ऐसा ना होने पर भी बताइए, उनको यदि औपशमिक सम्यक हुआ होगा तो दर्शन मोहिनी के तीन टुकड़े हुए होंगे कि नहीं? फिर क्षायोपशमिक सम्यक हुआ होगा तो ये सब हुआ होगा कि नहीं? क्षायिक सम्यक हुआ होगा तो हुआ होगा कि नहीं? ये सारी चीजें होती हैं, उसका हम ज्ञान करने का प्रयास कर रहे हैं बस।
कोई ये भी सोच सकता है कि ज्ञान करने से क्या फ़ायदा? काम तो ऑटोमेटिक होना ही है तो ज्ञान क्यों करें? नहीं, जितना जितना हम अभ्यास करते हैं, हमारा ज्ञान निर्मल होता है, और जब ज्ञान निर्मल होता है तो दृढ़ता आती, स्पष्टता आती है। बाहर का जैसा हमारा जी के है ना, जिस जिस फ़ील्ड में, भरत भाई, आपका जैसे जो फ़ील्ड है, होने को यही असली फ़ील्ड है अपना, बाकी जो जो भी और होगा कोई भी फ़ील्ड तो जितनी गहराई आती है तो उसमें एक मजबूती आती है, दृढ़ता आती है, एक अलग ही जाति का आनंद आता है। आप लोगों ने भी देखा होगा, और जो अभ्यासी हैं, जो चीज़ पढ़ते हैं या जो सुनी हुई है, यदि वो पढ़ते पढ़ते कभी शास्त्र में देखने को मिल जाए, और ये चीज़ तो मैंने वहाँ सुनी थी, ये यहाँ मिली, कितना अच्छा लगता है। एक वो अलग जाति का ही एक आनंद आता है। हो सकता है कि हमने कहीं पढ़ी भी थी, उतनी समझ में नहीं आई, और वही बात कहीं और अच्छे से दृढ़ हो गई, कहीं पक्की कहीं बता दी गई, सुनने में आ गई। तो जहाँ वो स्पष्ट होता है, क्लियर होता है, तो एक अलग ही आनंद आता है। तो इससे हमारे ज्ञान की निर्मलता बढ़ती चली जाती है, स्पष्टता होती है, आगम का अभ्यास हमारा दृढ़ होता है। इसलिए हमें इसका अभ्यास करते ही रहना चाहिए। चलिए आगे अपन बढ़ते हैं। पॉइंट नंबर चार, इसका उत्कृष्ट व जघन्य काल अंतर्मुहूर्त है। किसका? औपशमिक सम्यक्त्व का उत्कृष्ट काल भी अंतर्मुहूर्त और जघन्य काल भी अंतर्मुहूर्त है, इससे ज्यादा नहीं। माने औपशमिक सम्यक्त्व तो किसी जीव को हो जाए तो अब सोचें कि वो हो गया तो हो गया परमानेंट, ऐसा नहीं होगा। औपशमिक सम्यक तो अंतर्मुहूर्त के लिए होता है, उसके बाद नियम से क्या होगा? औपशमिक सम्यक तो नियम से छूटना ही है, क्योंकि उसका काल ही अंतर्मुहूर्त, उससे ज्यादा देर तक रहने वाला नहीं है। चलिए, क्षायोपशमिक सम्यक्त्व का काल कितना? हाँ, क्षायोपशमिक सम्यक्त्व का जघन्य काल कितना है? अंतर्मुहूर्त। और उत्कृष्ट कितना? छियासठ सागर। छियासठ सागर तो जानते ही होंगे, है? क्या होता है छियासठ सागर?
एक सागर में बहुत करोड़ों वर्ष अरबों।
हाँ। हाँ बहुत लंबी चौड़ी प्रोसेस है। अब होने को जो अभी आप लोग बोल रहे हैं ना कि एक इतना इतना गड्ढा खोदना और फिर गड्ढे में रोम, ये वास्तव में ये तो सारा पल में ही हो जाता है ये सारा काम। सागर तो बहुत दूर है अभी। ये सारा जो गड्ढे खोदने का काम है पल में ही होता है। सागर तो यदि वो जो गड्ढा खोदने की प्रक्रिया है, वह प्रक्रिया तो पल्ले के लिए है, पल्ले निकालने के लिए बताते हैं। और सागर पता है पल्ले से कितना बड़ा होता है? अरे वाह। पल्ले से सागर कितना बड़ा? दस कोड़ा कोड़ी, दस कोड़ा कोड़ी पल्लियों का एक सागर होता है। सागर बहुत बड़ी चीज़ है, छोटी मोटी चीज़ नहीं है। तो यहाँ तो बात किसकी कर रहे हैं? छियासठ सागर, एक सागर नहीं, छियासठ सागर की बात यहाँ चल रही है। छियासठ सागर अधिकतम क्षायोपशमिक सम्यक तो रह सकता है, बल्कि और इसमें यदि और गहराई से अपन बात करें तो मान लो छियासठ सागर में एक अंतर मुहूर्त के लिए यदि वह जीव क्षायोपशमिक सम्यक्त को छोड़े और छोड़कर कहाँ पर आए? तीसरे गुणस्थान में। कौन से गुणस्थान में? तीसरे गुणस्थान में। एक अंतर्मुहूर्त के लिए तीसरे गुणस्थान में आए और फिर से क्षायोपशमिक सम्यक तो प्राप्त करे तो फिर उसके बाद लगातार फिर छियासठ सागर तक क्षायोपशमिक सम्यक तो रह सकता है। तो इसका मतलब हम क्या कहें? एक अंतर्मुहूर्त कम एक सौ बत्तीस सागर तक क्षायोपशमिक सम्यक्त रह सकता है। है ना? हाँ? आपने कहा कि कैसे संभव है? हम्म, असंभव सा हमें लगता है, लेकिन फिर भी ये संभव है। और उस काल में यह जीव कहाँ भ्रमण करता है? मनुष्य में देव में, मनुष्य में देव में, मनुष्य में देव में। इस तरह से मनुष्य और देव के ऐसे भाव करता हुआ और इतने सागरों की आयु तक क्षायोपशमिक सम्यक तो बना रहता है और वह जीव हाँ अभी आगे बढ़ा ही नहीं है, क्षायोपशमिक सम्यक दृष्टि ही बना है।
उसका
किसका? क्षयोपशमिक का बताया था। क्षयोपशमिक सम्यक तो का शाब्दिक अर्थ पूछा है आपने। क्षय और उपशम दो शब्द है ना उसमें, क्षय और उपशम, क्षय उपशम, तो उसमें क्षय भी है, उपशम भी है, और एक चीज और है साथ में जो इंक्लूड है, वो शब्दों में बताई नहीं गई है, उदय भी है। क्या क्या है उसमें? क्षय भी है, उपशम भी है और उदय भी है। तीन काम हैं। तो तीन काम कौन से? छह प्रकृतियों का अनंतानुबंधी चार और दर्शन मोहिनी की दो, इन छह का तो क्या है? क्षय भी है, उपशम भी है और सम्यक्त प्रकृति का उदय है। ये पूरी कंडीशन जब बनती है तीन स्टेप में, तब यह क्षयोपशमिक सम्यक्त बनता है। ठीक है, तो हमने देखा इसका उत्कृष्ट काल हो गया छियासठ सागर और जघन्य है अंतर्मुहूर्त। बोलिए। हाँ, आपने कहा ज्यादा जीव इसी में रहते होंगे। अभी अपन देखते हैं यहाँ यदि कहीं कुछ आता है तो, है ना। मैंने सबसे ज्यादा संख्या दी, अपन देखें तो कहाँ हो सकती है। चलिए आगे बढ़। आपने कहा कि इसमें प्रतीति बनी रहती है कि छियासठ सागर तक? प्रतीति बिल्कुल बनी रहेगी। अनुभूति होना अलग बात है, प्रतीति होना अलग बात है। प्रतीति तो बनी रहेगी क्योंकि सम्यक दर्शन लगातार कायम है, और सम्यक दर्शन लगातार कायम है तो प्रतीति श्रद्धान तो बना ही रहेगा। हाँ, वो तो है ही। तो इस तरह से ये काम होता रहता है। जैसे, हाँ जी, आपका प्रश्न है छियासठ सागर की आयु कहाँ होती है? कहाँ होती है, कोई बताएगा? प्रश्न है छियासठ सागर की आयु कहाँ होती है? आपने कहा ना क्षयोपशमिक सम्यक तो का काल उत्कृष्ट कितना? छियासठ सागर। तो ये छियासठ सागर की आयु किन की होती है? प्रश्न ये है।
हाईएस्ट आयु तैंतीस सागर होती है।
<laughs> तो दो की जोड़ के मिला दो। <laughs> हाँ, आपका कहना है कि तैतीस सागर तो देवों की उत्कृष्ट है, तैतीस सागर नारकियों की उत्कृष्ट है, तो इनकी तो ज़्यादा छियासठ सागर नहीं हुई, तो निगोदिया की हो सकती है, उनकी ज़्यादा होगी। क्या होगी, किसकी होगी? हाँ? <laughs>
वापस देवों में जाता है, देवों
चलिए, और किसी को थोड़ी कुछ कहना नया, क्या नया नया आता ना तो नहीं, ये चीज़ें खुल के आती ना तो फिर उसके बाद जो फाइनल डिसीजन होता है वो फिर पक्का हो जाता है, <laughs> वो याद बना रहता है। तो किसकी होगी? हाँ, एक पर्टिकुलर किसी जीव की लगातार किसी भी गति में छियासठ सागर की किसी की आयु है ही नहीं। हाईएस्ट यदि उत्कृष्ट आयु है तो ज्यादा से ज्यादा किसकी कितनी है? तैतीस सागर। तैतीस सागर से ज्यादा आयु है ही नहीं किसी की। मनुष्य त्र्यंचों में तो है नहीं, और यदि है तो किसमें? देव और नारकियों में है। तो छियासठ सागर की तो आयु होती नहीं है, तैतीस सागर की। यहाँ जो छियासठ सागर जो बनेंगे वो देव नारी मनुष्य और देव, मनुष्य और देव, उसका भी क्रम है। हाँ बराबर। हाँ जी, क्या बोले? आपका कहना प्रश्न है क्षायोपशमिक से औपशमिक में नहीं आ जाते क्या वापस? क्षायोपशमिक से औपशमिक में वो जीव आ सकते हैं जिनके श्रेणी चढ़ने का काल आ गया है। जो अब श्रेणी चढ़ने वाले हैं मुनिराज, उनके क्षायोपशमिक से औपशमिक हो सकता है। और क्षायोपशमिक से औपशमिक होगा तो उसका नाम क्या होगा? द्वितीयोपशम। फिर वो श्रेणी चढ़ जाएँगे। यहाँ तो अभी लगातार वाली बात कही है कि लगातार क्षायोपशमिक सम्यक तो छियासठ सागर तक बना रह सकता है। ठीक है, अब आगे क्षायिक सम्यक्त्व का काल कितना कहा? क्षायिक सम्यक्त्व का काल अनंत काल, सादी अनंत। एक बार हो गया तो अब अनंत काल तक रहने वाला है, भले ही वो किसी भी गति में चला जाए, कुछ समय के लिए किसी भी गति में चला जाए तो चला जाए, लेकिन कहीं पर भी जाए, अब एक बार क्षायिक सम्यक तो हो गया तो अनंत काल तक के लिए फ्री। अब कभी वह है ना तो इन दूसरे किसी सम्यक्त में आएगा और नीचे मिथ्यात्वादिक में तो आएगा ही नहीं। ऐसा
नियम से मोक्ष में जाए।
हाँ, नियम से मोक्ष में ही जाएगा वो तो। अब ये जरूरी नहीं है कि उसी भाव से जाए, हाँ लेकिन जाएगा जरूर, जल्दी से जल्दी जाएगा।
हाँ जी। क्या बोले? आपका प्रश्न आई गया कि शायक सम्यक तो अधिकतम आपने कहा तीन भाव में ही मोक्ष जाता है जाता है कि जाता है क्या? अच्छा चलिए आप लोग कोई बताएँगे शायक सम्यक दृष्टि अधिकतम कितने भाव में मोक्ष जा सकता है? हाँ जी, आपने कहा सात, आपने कहा अधिकतम तीसरा। देखो बता सकते हैं तो अपनी देखो कक्षा ही है, कोई प्रवचन तो है नहीं कि धारा प्रवाह बोलना ही है। थोड़ा आपस में बातचीत करेंगे तो विषय खुलता भी है, स्पष्ट भी होता है। कितना? आपने भी तीसरा कहा, और कुछ? हाँ, आपने दूसरा बोल दिया। क्या बोले? उस भाव से या फिर अगले भाव से, मतलब अधिकतम दो हो गए फिर। चलिए, अच्छा चलो, कंडीशन अप्लाइड, बढ़िया। <laughs> शायक सम्यक दृष्टि जीव अधिकतम चार भाव हो सकते हैं। अब देखो इतनी डिस्कस करने के बाद अब आंसर मिला तो अब नहीं भूलेंगे कभी। हम सीधे सीधे बताते जाते तो भूल भी जाते। अधिकतम चार। हाँ, चौथा में जाना ही है बस उस। चलिए आपका कहना है ये चौथा आएगा कैसे? ठीक है, श्रेणिक राजा को मनुष्य भाव में हुआ, अब नरक में गए और फिर मनुष्य में आके फिर मोक्ष जाएँगे। ठीक है, तो कितने भाव हुए? तीन ही भाव हुए। आपका कहना है कि राजा श्रेणिक का उदाहरण यदि लिया जाए तो राजा श्रेणिक को यहाँ पर शायक सम्यक हुआ, अब कहाँ पर गए? नरक में गए, तो एक भाव यहाँ का, दूसरा भाव नरक का, और फिर मनुष्य में आएँगे और वहाँ से मोक्ष जाएँगे, तो तीन ही तो भाव हुए, इससे ज़्यादा कहाँ होते हैं? चौथापन बनाते हैं। कैसे? किसी जीव ने उसी मनुष्य भाव में मनुष्य की अथवा तिर्यंच की आयु बाँध ली हो, सम्यक तो होने के पूर्व किसकी आयु बाँध ली हो? मनुष्य अथवा तिर्यंच गति की आयु बाँध ली हो, और फिर उसके बाद शायक सम्यक तो हो जाए, अब बताओ क्या होगा? सम्यक दर्शन हो जाएगा, शायक सम्यक तो एक भाव तो यहीं का। अब नियम से वह कहाँ जाएगा? भोग भूमि का मनुष्य तिर्यंच बनेगा। अब भोग भूमि में जाएगा तो यहाँ का एक भाव, भोग भूमि में गया दो भाव, और भोग भूमि से नियम से देव में ही जाएँगे तो कितने हो गए? तीन भाव। और देव में से फिर यहाँ मनुष्य में आएँगे और यहाँ से मोक्ष जाएँगे तो चार भाव। इस तरह से अधिकतम चार भाव हो सकते हैं। ठीक है, आगे बढ़ते हैं।
चलिए अगला बिंदु।
भाई साहब
हाँ जी,
छाया सम्यक दर्शन हुआ फिर अगले भाव में जैसे कहते आठ साल के पहले यानी कि सम्यक दर्शन नहीं हो सकता तो प्रतीति जैसे बनी रहेगी आठ साल।
हाँ, फिर से एक बार।
जैसे इस भाव में छाया सम्यक दर्शन हुआ फिर अगले भाव में जन्म हुआ तो मनुष्य ही में तो आठ साल के पहले कहते सम्यक दर्शन की पात्रता नहीं है तो आठ साल के पहले वो छायक जो लेके आया है तो उसका अनुभव उसको आठ साल के पहले रहेगा।
हाँ हाँ, ठीक है, ठीक है, हाँ हाँ, आपका कहना यह है, प्रश्न सुन लें कि किसी जीव को क्षायिक सम्यक्त हो गया इस भाव में, अब मान लो मरण करके चला गया कहीं और फिर घूम फिर के मनुष्य में आया, तो मनुष्यों में आठ साल के पहले तक क्या नहीं होता? सम्यक दर्शन नहीं होता, उसकी पात्रता नहीं है। लेकिन क्षायिक सम्यक दर्शन तो वो तो लेके आएगा। यहाँ तो नया नया उत्पन्न होने के लिए आठ साल की है ना अवधि है, आठ साल का नियम है। लेकिन क्षायिक सम्यक दृष्टि है वो तो लेके ही आया है। अब आपका कहना है कि वो क्षायिक सम्यक दृष्टि है तो क्या वो प्रतीति बनी रहेगी? वहाँ तो क्या गर्भ में भी, गर्भ काल में भी प्रतीति बनी रहेगी, जन्म के बाद तो बहुत दूर की बात है। तो ये बना रह सकता है, कोई बड़ी बात नहीं है। हम्म, क्यों नहीं होगी? हाँ बस चलिए आगे पांचवा पॉइंट, इसकी उत्पत्ति के समय गुणश्रेणी निर्जरा होती है। यद्यपि ये विषय थोड़ा सा बहुत विस्तार का है, इसको हम बहुत विस्तार में नहीं लेंगे, गुण श्रेणी निर्जरा क्या है, कैसे होती है, नहीं तो फिर इसमें ही बहुत लंबी प्रोसेस है। उत्पत्ति के समय गुण श्रेणी निर्जरा होती है किसके? औपशमिक के। क्षायोपशमिक के इसके गुण श्रेणी निर्जरा नहीं कही। शब्द का अर्थ बस समझ लें, गुण श्रेणी निर्जरा का मतलब होता है गुणाकार रूप से निर्जरा। जैसे पहले समय में हुई असंख्यात गुणी, तो अगले समय में उससे भी असंख्यात गुणी, और अगले समय में उससे भी असंख्यात गुणी, तो गुणाकार रूप से असंख्यात गुणी असंख्यात गुणी निर्जरा को गुण श्रेणी निर्जरा कहते हैं। तो औपशमिक सम्यक्त में उत्पत्ति के समय है, क्षायोपशमिक सम्यक्त में तो गुण श्रेणी निर्जरा कही नहीं, और क्षायिक सम्यक्त में प्रति समय गुण श्रेणी निर्जरा होती है। उत्पत्ति हो गई और उसके बाद लगातार होती रहती है। ये पांचवा पॉइंट। नंबर छह, यह प्रथमोपशम की अपेक्षा मात्र मिथ्या दृष्टियों को ही होता है। औपशमिक सम्यक तो किसको होगा? मात्र मिथ्या दृष्टि को ही होगा। किसकी अपेक्षा? प्रथमोपशम की अपेक्षा। मिथ्या दृष्टि को ही होता है, अन्य किसी को नहीं। एक पॉइंट। अब इधर दूसरा, क्षायोपशमिक में यह मिथ्या दृष्टि व सम्यक दृष्टि दोनों को ही होता है। कैसे?
ठीक है, फिर से बोलता हूँ, क्षायोपशमिक सम्यक तो मिथ्या दृष्टि को भी होता है और सम्यक दृष्टि को भी होता है। ऐसा कैसे हो सकता है? मिथ्या दृष्टि को सम्यक दर्शन हो ये तो माना, ये सम्यक दृष्टि को भी सम्यक दर्शन होता है ये तो आज तक नहीं सुना, कैसे होता है? हाँ जी,
संभाले
हाँ, बस मिथ्या दृष्टि को तो क्षायोपशमिक सम्यक तो हो ही सकता है, और किसको उपशम से जो क्षयोपशम होगा तो वो सम्यक दृष्टि को भी क्षायोपशमिक सम्यक हुआ। तो इस दृष्टि से मिथ्या दृष्टि को भी क्षयोपशमिक सम्यक और औपशमिक सम्यक दृष्टि को भी क्षयोपशमिक सम्यक। हाँ, किसी को एक प्रश्न और उठ सकता है, मिथ्या दृष्टि में भी कौन से मिथ्या दृष्टि को क्षयोपशमिक सम्यक? अनादि वाले को भी हो सकता है क्या? अनादि मिथ्या दृष्टि को क्षयोपशमिक सम्यक नहीं हो सकता। क्षयोपशमिक सम्यक तो मात्र सादी मिथ्या दृष्टि को ही हो सकता है। ठीक, अगला बिंदु यहां पर, यह मात्र सम्यक दृष्टि को ही होता है। कौन सा? क्षायिक सम्यक दर्शन सम्यक दृष्टि को। कौन से सम्यक दृष्टि को? कोई भी, मात्र क्षायोपशमिक सम्यक दृष्टि को ही क्षायिक सम्यक हो सकता है। आगे नेक्स्ट नंबर सात, यह पूर्णतः निर्दोष है। औपशमिक सम्यक तो पूर्णतः निर्दोष है, निर्मल है। क्षायोपशमिक सम्यक यह कैसा है? सदोष है। सदोष है, इसमें चलमा लगाड़ दोष लगते हैं। और यहां पर क्षायिक सम्यक तो पूर्णतः निर्मल है, इसमें भी कोई दोष नहीं लगते। अगला आठवां पॉइंट, यह एक बार छूटकर पुनः, अच्छा है नहीं दिख रहा है, एक बार औपशमिक सम्यक तो हो जाए और छूट जाए तो अब दोबारा हो तो कब होगा? यदि दोबारा होगा तो है, पढ़ लिया। <laughs> ये क्या है, वो हम जो जो चाह रहे थे ना, वो पीपीटी बनाई थी, वो थोड़ी सी सेट नहीं हो पाई, नहीं तो एक एक आता फिर पूछते फिर बताते तो और बढ़िया हो जाता। कितने बाद? औपशमिक सम्यक, औपशमिक सम्यक में प्रथमोपशम सम्यक तो समझना यहाँ, प्रथमोपशम सम्यक तो एक जीव को किसी को हुआ, होकर फिर छूट जाए, तो छूट जाने के बाद दोबारा फिर से प्रथमोपशम हो तो कितना काल लगेगा?
हैं? आपने कहा अर्धपुद्गल परावर्तन। और? अरे वाह, आप तो बिल्कुल गोमट सार कर्मकांड की ही गाथा बोल दी। एकदम एक्यूरेट जवाब तो यही था। सामान्य रूप से कहते हैं असंख्यात वर्ष। कितने? कितने? असंख्यात वर्ष। और विशेष रूप से जानना हो तो गोमट सार कर्मकांड के अनुसार, अब वो शब्द नए नए नहीं लाता, मैं कोशिश करता हूँ। पल्ल का असंख्यात्मा भाग, पल्ल का असंख्यात्म भाग, उसमें भी कितने होते हैं? असंख्यात ही होते हैं। तो असंख्यात वर्ष बाद होगा। एक बार प्रथमोपसम सम्यक तो हो जाए, होकर छूट जाए और दोबारा प्रथमोपसम करना हो, कितना गैप पड़े। देखो, इसलिए तो कहते हैं कि एक बार जो निधि मिल गई, जो निधि पाकर निज वतन में गुप्त रह जन भोगते। एक बार निधि मिल जाए तो गुप्त होकर बस भोगो और आगे मेंटेन करके बढ़ते चलो। और यदि चूके तो विषय चोर बहु फिरत हैं, फिर ही रहे हैं, कहीं ना कहीं डिस्टर्ब करने को तैयार हैं। इसलिए लगातार लगातार उस पोजीशन को मेंटेन करने के लिए मोदी एक बार चुनाव जीत गए थे, फिर दोबारा जीतने के लिए कहते अब क्या करना, अब तो जीत चुके, अब कोई प्रचार नहीं करना है, कहीं नहीं जाना, हमें पता है सब हो जाएगा काम। क्या किया? हमें किसी की अभी ना महिमा और कुछ बताना है, मात्र एग्जाम्पल के लिए। पाँच साल तक लगातार कहीं ना कहीं मेहनत की है, इधर विदेशों में जहाँ जहाँ, और उसके बाद जब नया चुनाव आया तो नई प्लानिंग, ये ये काम होगा, ये काम होगा, वो काम होगा, लगातार लगातार लगातार, तब वो पोजीशन मेंटेन हुई। कोई भी हम बिजनेस चालू करें, बिजनेस चालू करने के बाद और हम सोचें दुकान खोल ली, अब कुछ नहीं करना, अब तो एसी लगाओ और आराम से बैठ जाओ, क्या होगा? चलेगी? बंद हो जाएगी। जैसी खोली है वैसे ही बंद हो जाएगी। बराबर उसको अपडेट होना पड़ेगा, नया नया क्या चल रहा है मार्केट में, क्या हो गया है, पुराना माल कैसे निकालना, ऐसा कैसे करना, हर चीज़ को मेंटेन करना पड़ेगा। यदि हमने सोचा कि अब तो हो गया काम, हमारी दुकान चलेगी, खूब कमाई होगी, बिल्कुल नहीं होगा। वर्तमान में क्या मटेरियल आ रहा है, क्या ज़रूरत है लोगों की, किसकी डिमांड है, ये पुराना मटेरियल पड़ा है तो उसको कैसे निकाला जाए, ये सारी योजनाएँ अपडेट करते हुए आगे बढ़ते हैं तो बिजनेस चलता है। बराबर मेंटेन करना पड़ता है, नहीं तो सब गलत हो जाएगा, गड़बड़ हो जाएगा। ऐसे ही सम्यक दर्शन एक बार हुआ और फिर चूके तो मिथ्यात्व में आए तो कितना काल निकल सकता है। यद्यपि ये औपशमिक सम्यक्त्व की अपेक्षा से बात है। हाँ जी, क्या? हाँ। आपका कहना है अर्ध पुद्गल परावर्तन काल किसके लिए है? अर्ध पुद्गल परावर्तन काल तो अधिकतम मिथ्यात्व में बना रहे। सम्यक दर्शन होने के बाद जो मिथ्या दृष्टि हुआ और मिथ्यात्व में फिर वह अधिकतम रहे तो किंचित न्यून अर्ध पुद्गल परावर्तन तक रह सकता है, उसके लिए है। ये औपसमिक अथवा किसी इसके लिए नहीं है।
ये ये एक बार हो गया।
चलिए। हाँ जी, हाँ
उसके बाद असंख्यात बीत जाए प्रथम में नहीं गया गया उसको।
हाँ हाँ जी,
तो असंख्यात वर्ष तक उसको वापस नहीं हो गए ये उदयागत स्थिति है उसकी
हाँ ऐसा हो जाएगा, हाँ ऐसा हो जाएगा बिल्कुल।
कर्म तो उदय के
आपका कहना है कि एक बार किसी को प्रथमोपशम सम्यक हुआ, छूट गया और फिर असंख्यात वर्षों तक वो मिथ्या दृष्टि बना रहे, तो ये कैसे बना रहेगा? तो उसके मिथ्यात्व का उदय बना है और फिर उसने पुरुषार्थ नहीं किया, पुरुषार्थ नहीं किया तो वहीं पर है। तो इसको कई एंगल से चर्चा की जा सकती है। अपन ज़्यादातर पुरुषार्थ की तरफ से बात कर सकते करते हैं। यदि उस तरफ से बात करें काल लब्धि भवितव्यता से, तो वहाँ से ही बात कर लें कि उसका काल ही नहीं आया था, भवितव्यता होनहार ही नहीं थी, तो क्या कर लेता? ऐसे निमित्त भी नहीं मिले। पाँचों समवायों की तरफ से बात कर सकते हैं, लेकिन अभी हम मुख्यतः से पुरुषार्थ को लेके चलते हैं। कर्मों का निमित्त कि मिथ्यात्व का उदय चलता रहेगा असंख्यात वर्षों तक, तो मिथ्या दृष्टि बना रहेगा। चलिए अगला, यह छूटकर अंतर मुहूर्त में हो सकता है। राहत मिल गई थोड़ी सी। क्या राहत मिल गई? यदि प्रथमोपशम छूट जाए तो उसको दोबारा होने में असंख्यात वर्ष लगे, लेकिन कोई सोचे अरे अब क्या होगा, अब क्या होगा, तो घबराने की जरूरत नहीं है। है वो वो तो ऐसे ही है सेट। हाँ वो चलिए, क्षायोपशमिक सम्यक्त छूट जाए तो दोबारा अंतर्मुहूर्त में हो सकता है। और एक बात और, कि यदि किसी को प्रथमोपशम हुआ था और प्रथमोपशम सम्यक तो छूट गया, कहां पर आ गया? मिथ्यात्व में आ गया। तो मिथ्यात्व में आने के बाद अब वह मिथ्या दृष्टि ही बना रहेगा असंख्यात वर्षों तक, ऐसा नियम नहीं है। तो क्या हो सकता है, उसके पास क्या सुविधा है कि वो जल्दी सम्यक दृष्टि हो जाए? तो सुविधा है, रास्ते बहुत हैं, निकालने वाला चाहिए। तो क्या होगा, क्षायोपशमिक सम्यक तो अंतर्मुहूर्त में कर सकता है, भले ही प्रथमोपशम ना हो, अंतर्मुहूर्त में क्षायोपशमिक सम्यक तो हो जाए और फिर क्षायक लेके मोक्ष भी चला जाए। ऐसा थोड़ी कि हम रुके रहेंगे कब तक, असंख्यात वर्ष तक रुके रहेंगे, इसकी आवश्यकता नहीं है। और क्षायोपशमिक सम्यक हुआ, छूट जाए, फिर हो जाए, फिर छूट जाए, फिर हो जाए, अंतर अंतर मुहूर्त में छूटना होना इसका बना रह सकता है।
एक बार एक बार जिसको छूट गया और वो मिथ्यात्व में चला गया उसके लिए तो असंख्यात वर्ष रिजर्व ही हो गए तो में आ नहीं सकता।
हाँ ठीक है, ठीक है, आ सकता है। हाँ आपका देखो प्रश्न वही आ गया वापस जिसको हमने अभी कहा। फिर से आपका कहना है कि औपशमिक प्रथमोपशम किसी को हुआ और प्रथमोपशम होने के बाद छूट गया, छूटने के बाद अब वह क्षयोपशम में आपने कहा नहीं आएगा, वो मिथ्यात्व में ही बना रहेगा, मिथ्यात्व में चला गया, ठीक है, मिथ्यात्व में गया, लेकिन मिथ्यात्व में जाकर अंतर्मुहूर्त में ही क्षयोपशम सम्यक प्राप्त कर सकता है।
नहीं आया मिथ्यात्व मिथ्यात्व में चला गया आ सकता है।
हाँ, उसको ऐसा नहीं कि वेट करना पड़ेगा किसका, असंख्यात वर्ष का, आवश्यकता नहीं। हाँ, प्रथमोपशम से प्रथमोपशम होने के लिए असंख्यात वर्ष का गैप अनिवार्य है।
वो सबको तो प्रथमोपशम की ज़रूरत नहीं कहा।
किसको?
वो में तो आ जाता है।
ठीक है,
फिर तो उसको प्रथमोपशम की ज़रूरत नहीं कहा वो तो
हाँ बिल्कुल बिल्कुल सही है। हाँ, आपका कहना है कि प्रथमोपशम एक बार हो गया तो दोबारा प्रथमोपशम हो ही जाए इसकी जरूरत है क्या? फिर से प्रश्न क्या है, प्रथमोपशम एक बार हो गया छूट गया, तो अब दोबारा उसको प्रथमोपशम हो ही हो इसकी जरूरत है क्या? बिल्कुल जरूरत नहीं है, दोबारा कभी ना हो। अब उसका काम तो हो गया, क्या काम हो गया? पहले वाली पारी में ही उसने तीन टुकड़े कर दिए, अब उसका काम हो गया, अब कोई टेंशन नहीं है। चलिए, और यह क्षायिक सम्यक तो छूटकर कब होगा? क्षायिक सम्यक तो एक बार हो गया तो छूटने वाला नहीं है। इस तरह से अपन ने आठ अंतर के द्वारा इन तीनों प्रकार के सम्यक्त्व में भेद करने का प्रयास किया। चलिए थोड़ा सा आगे बढ़ते हैं, समय लगभग हो ही गया है ना। अब देखिए, मैं बस ये थोड़ा आपको गाइडलाइन दे रहा हूँ दो मिनट की। यद्यपि ये क्षयोपशम का पूरा चार्ट बना है, ये समझा नहीं पाएँगे यहाँ पर अभी, है ना, क्योंकि ये समझाएँगे तो क्षयोपशम को समझाने के लिए पूरा एक घंटा, और फिर इसके बाद एक और प्रकरण आएगा, करण परिणामों का भी चार्ट है, बढ़ाते जाए भाई। ये क्षयोपशम क्या है इसको समझने के लिए पूरा चार्ट है, उसको आप लोग थोड़ा अभ्यास करें और ज़रूरत हो तो चर्चा के माध्यम से पूछ लें। होने को यूट्यूब पर ये सारी चीज़ें पड़ी हुई हैं, सारी कक्षाएँ ए ए टू जेड लगभग सौ क्लास, उसमें सारे ए टू जेड इन चार्ट के माध्यम से पूरे गुणस्थान पर हैं, तो वहाँ से भी देखें और फिर उसके बाद चर्चा भी कर सकते हैं। अब देखिए, ये अपना ये नया प्रकरण अपन कल चालू करेंगे। मात्र ऊपर देखें, चारित्र होगा तो कौन सा होगा?
कौन सा चारित्र? सम्यक चारित्र। संयम रूप तो अचारित्र है, संयम रूप तो अचारित्र है, अथवा इसको सम्यक्त्वाचरण चारित्र भी शास्त्रों में कहा गया है। हम्म हाँ, कह सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। पांचवा पॉइंट, काल अपेक्षा निरूपण। इस चतुर्थ गुणस्थान का जघन्य काल चारों ही गतियों की अपेक्षा अंतर्मुहूर्त ही है। अभी जो अपन ने देखा ना सम्यक्त में अंतर, अब इसमें क्या बताएँगे वो हम हिंट करते हैं, चर्चा आगे करेंगे। चारों गतियों में चतुर्थ गुणस्थान यदि रहे तो कितने कितने समय तक बना रह सकता है। ये चतुर्थ गुणस्थान का काल है, तो मनुष्य गति में कब तक, तिर्यंच गति में, देवगति में, नरक गति में, तो कब तक रह सकता है? कम से कम तो अंतर्मुहूर्त और अधिकतम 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 ये जो आप बता रहे हैं ना अंतर्मुहूर्त और छियासठ सागर, ये तो सम्यक्त्व का काल है। ये किसका काल है? अब सम्यक्त्व के काल की बात नहीं करेंगे अब। अब किसके काल की? किसकी? गुणस्थान का काल। कौन से गुणस्थान का? चौथे गुणस्थान का काल। अभी सम्यक्त्व का काल, तो वह देवगति में कितना, मनुष्य में कितना, तिर्यंच में कितना और नरक में कितना, गतियों की अपेक्षा से अपन विचार करेंगे। तो अपन इसकी चर्चा अपन आगे करेंगे, अभी अपन समय हो गया, उसको अपन विराम देते हैं, ठीक है। माने गतियों की अपेक्षा देखा जाए तो सम्यक्त्व का ही काल है, लेकिन चारों गतियों में सम्यक्त्व का काल कितना कितना बन सकता है वो अपन आगे।